नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल Smart Agriculture में। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे कि 25 और 26 जुलाई को मध्य प्रदेश में मौसम कैसा रहेगा। मध्य प्रदेश में अब मानसून पूर्ण रूप से एक्टिव हो चुका है। अब जिन क्षेत्रों में अभी तक बारिश नहीं हुई है, उन क्षेत्रों में भी बारिश होने की संभावनाएं बन रही हैं। मौसम विभाग ने आने वाले एक दो दिनों में कुछ जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी किया है। वहीं कुछ क्षेत्रों में बिजली गिरने का अलर्ट भी जारी किया है। तो क्या है पूरी रिपोर्ट, ये जानने के लिए आप इस वीडियो को बिना स्किप के अंत तक जरूर देखिए। व चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके उसके पास आए घंटे के निशान को भी ज़रूर दबा दीजिए, जिससे आपको हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। दोस्तों, अब बात करते हैं कि मौसम विभाग के अनुसार 25 और 26 जुलाई को प्रदेश के कौन-कौन से जिलों, कौन-कौन से संभागों में बारिश होने की संभावनाएं बन रही हैं। तो प्रदेश के सागर, रीवा, जबलपुर, शहडोल, भोपाल, होशंगाबाद, उज्जैन, इंदौर, ग्वालियर व चंबल संभागों के जिलों में अधिकांश स्थानों पर गरज चमक के साथ बौछारें गिर सकती हैं। उसके अलावा बात करें तो रीवा, सतना, अनूपपुर, उमरिया, डिंडोरी, कटनी, जबलपुर, नरसिंहपुर, मंडला, सागर, छतरपुर, टीकमगढ़, विदिशा, सीहोर, राजगढ़, बैतूल, बुरहानपुर, खंडवा, खरगोन, धार, देवास, आगरमालवा, शाजापुर, अशोकनगर व शिवपुरी जिले में कहीं कहीं स्थानों पर भारी से अति भारी वर्षा व गरज व चमक के साथ बिजली गिरने की संभावनाएं बन रही हैं। इन जिलों में चौंसठ पॉइंट पाँच एम एम या उससे अधिक बरसात होने की संभावनाएं बन रही हैं। तो दोस्तों, ये रिपोर्ट मैंने मौसम विभाग की ऑफिशियल साइट से प्राप्त की है। यह कोई भी जानकारी मैंने अपने मन से नहीं बताई है। आपको वीडियो कैसा लगा, आप कौन से ज़िले से बिलोंग करते हैं, कमेंट करके ज़रूर बताइए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।